नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा दीपावली के दिन रात्रि में एक उपाय करने को बताया गया है। दीपावली के दिन कर्जे से मुक्ति पाने के लिए, अपार धन की प्राप्ति के लिए, व्यापार में वृद्धि के लिए एक छोटा सा उपाय करना है। दीपावली की रात्रि को ठीक साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे के बीच मध्य बिंदु में ठीक बारह बजे आपको पीपल, अगर आपके घर के पास में हो तो पीपल, आंवला हो तो आंवला, या फिर बेलपत्र का पेड़ हो तो उसके पास, तीनों में से कोई एक वृक्ष के पास जाना है। आपको तीन दीपक लेकर जाना है। उन तीनों दीपक में घी के दीपक रखने हैं। एक गोल बत्ती का दीपक रहेगा, दो लंबी बाती के दीपक रहेंगे और दीपक पूरे भरे हुए होने चाहिए घी से। उन तीनों दीपकों में आपको एक एक कमल गट्टा डालना है और जाना है किसी भी एक वृक्ष के नीचे और जा कर के सबसे पहले गोल बत्ती वाला दिया हथेली पर रखिए जला करके और स्मरण कीजिए माता लक्ष्मी का, अपने पितरों का, पूर्वजों का और कामना कीजिए कर्जा मुक्ति के लिए। कर्जा मुक्ति की कामना करिए। सभी देवी देवताओं का नाम लेकर के उस वृक्ष के नीचे उसे रख दीजिए। दूसरा दिया उठाइए लंबी बाती वाला, उसकी बत्ती अपनी ओर जला करके प्रज्वलित करिए, हथेली पर रखिए और अपने कुल देवी देवताओं का नाम लीजिए, पूर्वजों का स्मरण करिए। जिस भाव से दिया लगाने आए हो उस भाव को व्यक्त कीजिए और फिर दिए की बत्ती को पेड़ की साइड मुख करके रख दीजिए। तीसरा दिया उठाइए और अपने कर्जा चुकाने की कामना कीजिए और कामना करते करते और अपने पूर्वजों का स्मरण कीजिए, देवी देवताओं का स्मरण कीजिए, माता लक्ष्मी, कुबेर भगवान, सभी देवी देवताओं का स्मरण करते हुए उसका उसकी लौ को उधर दिशा की ओर रखिए और फिर दिए का मुंह आप रखते टाइम अपनी ओर मुख रख करके रखें, दिए की लौ अपनी तरफ हो और झोली पसार कर आप विनती कीजिए, हे प्रभु जो भी आपकी कामना है वह बोलिए और उस वृक्ष के नीचे झोली पसार कर हाथ जोड़कर विनती कीजिए और उस झोली को अपनी ओर गिरा लीजिए और फिर पलट कर सीधे घर चले जाइए। पलट कर दोबारा नहीं देखना है, इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। घर का प्रवेश करके आपने जहाँ लक्ष्मी माता की पूजा करी है वहाँ पर आपने सिक्के वगैरह की भी पूजा करी होगी, चांदी का, सोने का या फिर नॉर्मल सिक्का, उसे उठाइए और उसे अपनी तिजोरी में रख दीजिए। आपके यहाँ तिजोरी नहीं है तो अलमारी में रख दीजिए, जहाँ पर आप धन एकत्रित करते हैं उस स्थान पर रख दीजिए। कभी लक्ष्मी की कोई कमी नहीं होगी आपके घर में। आपके घर में कभी लक्ष्मी की कमी नहीं हो सकती। कितना भी कर्जा होगा, भगवान गणेश, लक्ष्मी माता और सरस्वती माता आपका हर एक कर्जा उतार देंगे। आपके घर में लक्ष्मी की हमेशा कृपा बनी रहेगी, आपका घर धन धान्य से परिपूर्ण हो जाएगा। इस उपाय को दीपावली की रात्रि ग्यारह से साढ़े ग्यारह से बारह साढ़े बारह के बीच में करना है और इस उपाय से आपके घर में इतना धन खींचेगा, आपका व्यापार हमेशा चलता रहेगा, इतनी तरक्की होने लगेगी, आपको कभी कर्जा लेने की ना देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप इस उपाय को अवश्य कीजिएगा। पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा बताया गया यह उपाय है। और भी कई उपाय हैं जो हमारे चैनल पर डले हुए हैं, उन सारे उपायों को ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए अधिक से अधिक लोगों को, ताकि उन्हें भी इन चीज़ों की जानकारी प्राप्त हो। हमारे चैनल को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।